हलो फ्रेंड्स आज हम बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी नास्ता बनाने वाले हैं मौर्निंग रेक्फास्ट में या आप उनके लिए टिफिन के लिए भी रेड़ी कर सकते हैं बड़े भी खा सकते हैं तो यहां पर मैंने यह पालक ले लिया है जिसको मैंने या ग्रेट क बच्चे पसंद करते हैं तो डालिएगा नहीं तो नहीं डालिएगा इसमें एक प्याज लेंगे और थोड़ा सा धर्या डालेंगे धनिया पत्ति आप जरूर डालिएगा आज हम पालक पोला बनाएंगे बहुत ही हेल्दी नास्ता रहता है गाईस बहुत ही तेश्ट यह बहुत फटाफट से चट कर देते हैं यहां पर हम बेसिक चीज़ डालेंगे नमक दालेंगे फफिलाल तो इसको कुछ पालक पानी छोड़ेगा तो यहां पर पालक ने बिल्कुल पानी छोड़ दिया रेष्ट कर लिया है पांच मिनिट के लिए तो अभी हम इसमें बेसान यहां पर मैं थोड़ा सा मुझे लगा कि मैं और बेसान डाल लूँ तो थोड़ा सा मैंने ओर डालिया अभी क्या करेंगे हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे तो अब देकि सकते हुआ इसकी तिक निस तो गारी है तो अमीधी तो इस वेटर को पतला बनाना है एक तम प तो यहां पर नीचे से अच्छी सिख्या की हो चुका है तो अभी हम इसे प्लेट में निकालेंगे और इसे में क्रेट करोंगी तो इसको मैं ट्राइंगल सेप में फोर पार्ट में डिवाइट कर दूँगी तो बस इसको अच्छे से कट करने के बाद में फोर आज मैं टिफिन बॉक्स में आपको पूरा लंच टिफिन बैक बताऊंगी बच्चे को जो मैं रखती हूं बच्चों के लिए तो वह मैं बताऊंगी आपको तो यहां मैं उसके बैसे मैं इसको इसको टिफिन बॉक्स रखती हूं स्कूल की साइट से बट लेकिन आज मैंने आपके लिए इस बॉक्स में रखा है तो यहां देखिए मैंने चटनी भी रखी है और इसमें फोर मैंने एक चिला बोल लीजी आप और थोड़े से इसमें काजू डाले है बच यहां कreck माल लीजिए आप तो यहां पे मैंने बनाना सेक बना करे आप इसके लिए करके रखाता teh Allah ऑपकी उसको पसंत है तो मैं उसके लिए इ varyी रख दिति यहां बार्ट पर, इसका बनाना शेक मस्या डालेंगे हम इसी मेंकिह इसकाओ बेट भी और इंडालेंगे,ज ऑन बील्कुल बहुत्चांद 10 पाँगे फट्डाफट से इसका नास्ता रेडी हो जाता तो इहां पे तो आपकी अपाने की सकति हैं पालग प्ला झाल झाल